हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। भूल कर भी ना रखें तांबे के बर्तन में ये पांच चीज़ें। हम बचपन से ही यह बात सुनते आ रहे हैं कि तांबे के बर्तन में रखा पानी हमारे शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। तांबे के बर्तन में रखे पानी को रोजाना पीने से हमारे शरीर को कई रोगों से लड़ने की क्षमता मिलती है। लेकिन हम में से ही कई लोग सोचते हैं कि जैसे इसमें रखा पानी लाभप्रद होता है, वैसे ही अगर इसमें और भी चीज़ें रखकर प्रयोग में लाई जाए तो वह भी फायदेमंद होती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। बता दें कि किसी भी चीज़ को तांबे के बर्तन में रखने से बचना चाहिए, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें तांबे के बर्तन में रखने पर और प्रयोग पर लाने से हमारे शरीर को नुकसान पहुंचता है। आज हम आपको ऐसी ही पांच चीज़ों के बारे में बताएंगे जिन्हें भूल कर भी तांबे के बर्तन में नहीं रखना चाहिए। दही। दही को तांबे के बर्तन में रखने से दही पर मौजूद पोषक तत्व फायदे की बजाय हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। इसमें मौजूद पोषक तत्व तांबे के साथ रिएक्ट करते हैं, जिस वजह से तांबे के बर्तन में रखी दही खाने से पेट संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। दूध। दही की तरह दूध भी अगर तांबे के बर्तन में रखें तो दूध में उपस्थित सभी पोषक तत्व तांबे के बर्तन में रखने पर उल्टा असर दिखाने लगते हैं, जिस कारण से लोगों को उल्टी, डायरिया, पेट खराब आदि समस्याएं हो सकती हैं। अचार। तांबे के बर्तन में अचार भूल कर भी नहीं रखना चाहिए। खासकर सिरके वाले अचार को तांबे के बर्तन में रखने से बचना चाहिए, क्योंकि सिरका मेटल्स के साथ मिलकर प्रतिक्रिया करने लगता है, जिसकी वजह से अचार खराब होने की संभावना बढ़ जाती है और साथ ही तांबे के बर्तन में रखा अचार खाना आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है। Lemon juice. Lemon juice में पाए जाने वाले एसिड तांबे के साथ मिलकर रिएक्ट करते हैं, जो आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह है, जिस कारण गैस बनना, पेट में दर्द जैसी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। Citric food. Citric food या खट्टी चीज़ों को तांबे के बर्तन में रखकर प्रयोग करने से व्यक्ति को कमजोरी, आलस्य, चक्कर और बेहोशी आने लगती है। साथ ही यदि आप लंबे समय तक तांबे के बर्तन में रखी चीज़ें खाते हैं तो भी आपके स्वास्थ्य को काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ सकता है। इसलिए citric फूड या खट्टी चीज़ों को तांबे के बर्तन में रखने से बचना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।